एक जंगल में एक हाथी रहता था जिसका नाम बालू था। बालू एक बड़ा, सहसी और दयालू हाथी था। वह अपने जंगल में सभी जानवरों के बीच प्रिय था। एक दिन जंगल में अचानक एक भीड आई। यह भीड वास्तव में एक असाधारन और अनूठी भीड थी। बालू ने देखा कि यह भीड में एक अनोखा सौंदर्य और अद्वितियता है। यह एक गोल-गोल और उससे लड़े जंगल का सबसे बड़ा हाथी था। बालू ने उस हाथी को अपने आस-पास देखने के लिए कहा और जल्द ही उसका नाम मेगन पता चला। मेग बालू ने एक दूसरे को अपने जीवन की अंगिनत कहानियों के बारे में बताया। एक दिन बालू को अपने जंगल में एक बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। जंगल में कुछ लोग अफसोसनाक हालत में थे और उनकी मदद की जरूरत थी। बालू ने मेगन से